सूखे से जूझ रहे किसान। जी हाँ, यूपी में इस बार बारिश न होने से किसानों को सूखे का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल यूपी में इस बार पाँच सौ तिरानवे दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश होने की उम्मीद थी, लेकिन तीन सौ तिरानवे मिलीमीटर बारिश ही हुई है, जो सामान्य बारिश से चौवालीस फीसद कम है। इससे धान की फसल बर्बाद होने की कगार पर है। यूपी के कई जिलों में सूखे के आसार दिखने लगे हैं। मौसम विभाग के अनुसार मानसून रूठने के चलते इस बार पश्चिमी यूपी के 11 जिलों में 60 फीसद से भी कम बारिश दर्ज की गई है। किसान ट्यूबवेल लगाकर धान की फसल बचाने में लगे हैं। बारिश कम होने से गन्ना फसल में कोका, बोइंग और धान को तना भेदक बीमारी अपनी चपेट में ले रही है। इस समय अच्छी बारिश की बहुत ज़रूरत है। बारिश कम होने और तापमान बढ़ने से और घटने से गन्ना, धान, दलहन फसल में कीट लग रहा है। धान दलहन की फसलों पर कीटों का काफी असर दिखाई दिया है। धान की फसल में तना छेदक, पत्ता लपेट रोग, जिंक की कमी होने से बीमारी हो रही है। बारिश कम होने से धान का रकबा कम रहने की उम्मीद है। बारिश कम होने से गन्ने की फसल पर भी बीमारी लगने लगी है। किसान बाजार से कीटनाशक खरीदकर फसल पर फिलहाल छिड़कते हुए दिखाई दे रहे हैं कि किसी तरह फसल को बचाया जा सके, लेकिन हालात भयावह हैं। वहीं वेस्ट यूपी में धान बोने वाले किसानों का कहना है कि कम बरसात से दिल पर जोर पड़ रहा है। रोज आसमान देख पर धरती न भीज रही। धान के पौधों को नर्सरी से निकालकर खेत में रोपने में 40 से 50 दिन का समय लग रहा है। कम बारिश के कारण मूंजी का दाना विकसित नहीं हो रहा। दाना छोटा रहेगा, इसलिए धान की पैदावार घटेगी और यही हाल गन्ने का भी है। जो गन्ना पेराई पर 80 क्विंटल रस उतारता था वो अब 40 या उससे भी कम रस उतारेगा, यानी गन्ने का रस कम होने से चीनी का संकट भी बढ़ने की गुंजाइश है। Bureau report, market times TV.